आज हम लोग खरवार जनजाति और खड़िया जनजाति के इम्पोर्टेंट mcq करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, खरवार खरवार जनजाति का सर्वाधिक केंद्रण झारखंड में किस प्रखंड में है? मतलब कि सबसे ज़्यादा किधर रहते हैं, ठीक है। ए दक्षिणी छोटा नागपुर, बी उत्तरी छोटा नागपुर, सी पलामू, डी संथाल। तो कहाँ रहते हैं सबसे ज़्यादा? क्या हो जाएगा सही आंसर? सी पलामू, ठीक है। और खेरवार इनका नाम क्यों पड़ा? खरवार क्यों पड़ा इनका नाम? क्योंकि ये खीरीझार से आए हैं, ठीक है। कहाँ से आए हैं? खीरीझार से आए हैं, इसीलिए इनका नाम क्या हो गया? खेरवार हो गया, ठीक है। और इनको पलामू पलामू और लातेहार में और लातेहार में इनको क्या कहा जाता है? अठारह हजारी, ठीक है। और इसमें क्या होता है, इनका खरवार जनजाति खरवार जनजाति का कोई भी कोई भी युवा गृह नहीं होता, ठीक है, युवा गृह नहीं होता, ठीक है। तो हमने क्या क्या देखा, सबसे ज़्यादा पर केंद्रण कहाँ पे है? तो पलामू में है। खरवार का नाम, खरवार जनजाति कैसे पड़ा, खरवार नाम कैसे? तो खिरीझार साइड से आए थे, इसीलिए खरवार के नाम नाम पड़ा इनका। पलामू और लातेहार में इनको आठ अठारह हज़ार ही कहा जाता है और इसमें से कोई भी युवा गृह नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट, जनजाति स्वयं को इसमें से किसका वंशज मानती है? खरवार जनजाति इसमें से किस किनका वंशज मानती है? राजा हरिश, ऑप्शन ए राजा Harishchandra, option B Harishchandra Rohitashva, option C Raja Bharat, option D Chandragupta Maurya. तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। आ, ये अपने आप को क्या, ये एक तरह का आ, जो खरवार जनजाति है वो लड़ाकू जनजाति होती है, ठीक है, जनजाति होती है। और ये अपने सत्य बोलने सत्य बोलने के कारण बहुत फेमस हैं, प्रसिद्ध हैं। ये हमेशा सत्य बोलते हैं खरवार जनजाति, और ये लड़ाकू जनजाति है। आ, किसके वंशज हैं? तो हर हरिश्चंद्र रोहिताश्व। नेक्स्ट, खरवार जनजाति का संबंध इसमें से किस प्रजातीय समूह से है? किससे है? Option A Proto Australoid, option B Mongoloid, option C Dravid, option D Negroid. तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। ये किससे हैं? द्रविड़ जनजाति से हैं। और ये कौन सा भाषा भी बोलते हैं? भाषा कौन सा बोलते हैं? तो खिरवारी बोलते हैं, खिरवारी बोलते हैं। ये किस भाषा परिवार से है? तो एस्ट्रो एशियाटिक से है, ठीक है। अपने आप ये द्रविडियन से हैं, लेकिन इनका भाषा क्या है? एस्ट्रो एशियाटिक फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरवार जनजाति के प्रमुख देवता हैं। इनके प्रमुख देवता कौन है? Option A Okabongo, option B Singbonga, option C Thakur, option D Marang Buru. तो कौन है इसमें? तो क्या हो जाएगा? सिंगबोगा, ठीक है। नेक्स्ट, खरवार जनजाति का धार्मिक प्रधान क्या कहलाता है? धार्मिक प्रधान क्या कहलाता है? पाहन या बोंगा, ऑप्शन बी पुजरा या पनभरा, ऑप्शन सी महतो या मानकी, ऑप्शन डी दौरी या देवरी। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए पाहन और बोंगा, ठीक है। नेक्स्ट, झारखंड के अतिरिक्त खड़िया जनजाति इसमें से किस राज्य में पाई जाती है? किसमें पाई जाती है? असम, पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो कहाँ हो जाएगा? सभी जगह ये पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ ये देख लेते हैं, ये जो खड़िया जनजाति है वो तीन वर्ग में डिवाइड किया गया है, ठीक है। पर तीन आ, तीन वर्गों में डिवाइड किया गया है। कौन कौन? तो पहाड़ी खड़िया, पहाड़ी खड़िया, सेकेंड में क्या हो जाएगा? ढेलकी खड़िया, और थर्ड इसको क्या हो जाएगा? दूध खड़िया, दूध खड़िया, ठीक है। नेक्स्ट, खड़िया जनजाति में जनजातीय सॉरी खड़िया जनजाति में जातीय पंचायत को इसमें से किस नाम से जाना जाता है? पंचायत को किस नाम से जाना जाता है? बिंदिया, ऑप्शन बी धीरा, ऑप्शन डी बीड़ी। तो किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन बी धीरा। और यहाँ पे पंचायत प्रमुख को क्या कहा जाता है? पंचायत प्रमुख को क्या कहा जाता है? तो दांदिया कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, खड़िया जनजाति के प्रमुख देवता हैं। खड़िया जनजाति के कौन प्रमुख देवता है? ऑप्शन ए बेला भगवान, option B Dharmesh, option C Singbonga, option D इसमें से कोई नहीं। तो कौन है?
बेला भगवान, ठीक है। आ, इनको और किस नाम से जाना जाता है? तो ठाकुर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। धर्मेश किनका, किस, किनका है? तो किस, किन, किस जाति का प्रमुख देवता है धर्मेश? तो उरांव का है, ठीक है। सिंगबोगा तो बहुत का है, आ, संथाल का है, मुंडा का है, और अभी जो ऊपर देखे थे ख-, खरवार का है, ठीक है। और खड़िया जनजाति में आ, ये अपने पहाड़ देवता को क्या कहते हैं? पहाड़ देवता को क्या कहते हैं? तो पारदुबो कहते हैं, पारदेबो कहते हैं, ठीक है। और वन देवता को, वन देवता को तो बोराम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, खड़िया जनजाति के लोग अपनी भाषा में भगवान को क्या कहते हैं? अपनी भाषा में भगवान को क्या कहते हैं? Dharmaraj, option B Giring Beri, option C उपयुक्त दोनों, इसमें से कोई नहीं। तो ये क्या क्या हो जाएगा आंसर? उपयुक्त दोनों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.